Hello friend, welcome back to my video. आज की इस वीडियो में हम लोग फिर से हाजिर हैं biology के सेट नंबर थ्री के साथ। ठीक है, biology का सेट थ्री है, याद रखिएगा हर सेट में हम लोग तीस क्वेश्चन करते हैं। अभी तक सेट वन और सेट टू आ चुका है, जिसका कि मैं लिंक आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप उसको भी देख सकते हैं। इस सेट में हम लोग तीस क्वेश्चन करने वाले हैं biology के, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? ऑप्शन है वायरस, बैक्टीरिया, निमेटोड, प्रोटोजोआ। सही जवाब होगा बैक्टीरिया। बैक्टीरिया की उपस्थिति के कारण दूध का स्वाद जो है खट्टा हो जाता है या फिर दही में बदल जाता है। बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिल्स। क्या? लैक्टोबैसिल्स। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के कारण होती है? ऑप्शन है पेचिश, दमा, कुष्ठ या ये सभी। तो इसका जवाब होगा कुष्ठ रोग। ये जीवाणु संक्रमण के कारण होने वाला एक बीमारी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की? ऑप्शन है इवानोवस्की, एडवर्ड जेनर, लीनियस या स्मिथ। सही जवाब होगा इवानोवस्की। इवानोवस्की ने सबसे पहले विषाणु की खोज की थी। अगला है, चेचक के लिए टीका किसने बनाया था? Milstein, Edward Jenner, Louis Pasteur या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा एडवर्ड जेनर ने सबसे पहले चेचक के लिए टीका बनाया था। ठीक है, इन्हें टीकाकरण का जनक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टीकाकरण का जनक। ठीक है, लुई पाश्चर ने पाश्चराइजेशन का प्रोसेस बनाया था, जिसमें दूध को जल्दी खराब होने से बचाया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, दूध के दही के रूप में जमने का कारण है लैक्टोबैसिलस, माइक्रोबैक्टीरियम, खमीर या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस नाम के जीवाणु के कारण दूध जो होता है दही के रूप में जम जाता है। अगला है, इनमें से कौन स्वपोषी होता है? शैवाल, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ। याद रखिए कि तीनों को तीनों जो है मृतजीवी या परपोषी है। शैवाल जो है स्वपोषी जीव है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
टीका रोग किसमें होता है? ज्वार, गन्ना, चावल या मूंगफली। सही जवाब होगा मूंगफली। टीका नाम का रोग किसमें होता है? मूंगफली में। अगला है, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? कैंसर, क्षय रोग, आतशक या इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा आतशक। एचआईवी के द्वारा कौन सा बीमारी होता है? एड्स होता है, जिसे आतशक भी कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? ऑप्शन है मलेरिया, यक्षमा, चेचक, पीलिया। सही जवाब होगा विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है चेचक। चेचक जो है एक विषाणु के कारण होता है। अगला है, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होती है? ऑप्शन है आडोगोनियम, यूलोथ्रिक्स, एक्टोकॉर्पस, लिमिनेरिया, सॉरी लेमिनेरिया। से जब होगा लेमिनेरिया। लेमिनेरिया नाम के एक शैवाल से हमें आयोडीन की प्राप्ति होती है। ज़्यादातर को ऑप्शन ये लगता है जो कि सरासर गलत ऑप्शन है। आयोडीन से लोग ओडोगोनियम मार के निकल जाते हैं ऑप्शंस में। अब ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। आगे बढ़ते हैं। अगला, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न किसके द्वारा होता है? विषाणु, जीवाणु, यीस्ट, प्रोटोजोआ। सही जवाब होगा विषाणु के चलते हमें किस टाइप की बीमारी होता है? हाइड्रोफोबिया, जिसमें हम लोगों को पानी से डर लगता है। अगला, इनमें से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? विषाणु, जीवाणु, शैवाल या लाइकेन। सही जवाब होगा विषाणु। विषाणु में एंजाइम नहीं होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा धात रोग उत्पन्न होता है वह क्या कहलाता है? हैजा, पेचिस, मम्प्स या हाइड्रोफोबिया। तो इसको कहा जाता है हाइड्रोफोबिया। ठीक है, कुत्ते काटने से जो धात रोग उत्पन्न होता है उससे कहते हैं हाइड्रोफोबिया। अगला सार्स, एस ए आर एस क्या है? संचार प्रणाली, विषाणु जनित रोग, कवक जनित रोग या इनमें से कोई नहीं। याद रखिएगा सार्स जो है एक विषाणु जनित रोग है जो कुछ साल पहले चाइना में फैला था बहुत तेज़ी से। ठीक है, अगला है, खसरा निम्नलिखित में से किस प्रकार के संक्रमण के कारण होता है? ऑप्शन है जीवाणु, माइक्रोप्लाज्मा, विषाणु या शैवाल। सही जवाब होगा विषाणु। खसरा जो है संक्रमण, खसरा का जो संक्रमण है वो विषाणु के कारण फैलता है। अगला है, आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व है फफूंदी, लाइकेन, जीवाणु या विषाणु। तो आलू में जो मोजेक रोग लगता है ये होता है विषाणु के कारण। आगे बढ़ते हैं, जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? ऑप्शन है विषाणु, प्रोटोजोआ, जीवाणु या ये सभी। सही जवाब होगा विषाणु। जो फुट एंड माउथ रोग होता है, फुट और माउथ में घाव फोड़ा टाइप का हो जाता है जिससे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है जानवरों को, वो एक विषाणु के द्वारा जनित होने वाला रोग है। अगला है, शैवालों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? सही जवाब होगा सेलुलोज। जो शैवालों की कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज से बनी होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
केल्प प्राप्त होता है लाइकेन से, समुद्री शैवाल से, जलीय शैवाल से या शैवाल से। तो ये समुद्री शैवाल से प्राप्त होने वाली एक चीज़ है जिसे हम लोग कहते हैं केल्प। अगला, लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बांस, लाइकेन, शैवाल या जीवाणु। सही जवाब होगा शैवाल की उपस्थिति के कारण जो होता है लाल सागर का रंग किस टाइप का है? लाल रंग का है। आगे बढ़ते हैं। अगर अगर किससे प्राप्त होता है? तो इसका सही जवाब होगा शैवाल से। अगर अगर एक नेचर से प्राप्त होने वाला, पेड़ पौधा से प्राप्त होने वाली चीज़ है जिसको जो किससे मिलता है? शैवाल से मिलता है, ठीक है। अगला है, वनस्पति विज्ञान का वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है वह कहलाता है, तो ये कहलाता है माइकोलॉजी। या और बात करेगा शैवाल का, शैवाल की बात होगी तो क्या हो जाएगा? फाइकोलॉजी, ठीक है। आपको इस चीज़ को हमेशा याद रखना है, फाइकोलॉजी हो जाता है, ठीक है, जब शैवाल की बात की जाती है तो। आगे बढ़ते हैं। कवकों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? किसकी बनी होती है? काइटिन और हेमिसेल्यूलोज से, ठीक है। अगला है, सभी कवक सदैव होते हैं, मृतजीवी, परजीवी, विविधपोषी या स्वपोषी। सही जवाब होगा विविधपोषी। कवक जो होते हैं विविधपोषी होते हैं। अगला है, वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं क्रोटिकोलस, कोट्रिकोलस, ठीक है। अगला, गोबर पर उगने वाले कवक कहलाते हैं सॉक्सिकोलस, जूफिलस, टेरिकोलस, क्रोपोफिलस। सही जवाब होगा क्रोपोफिलस। आगे बढ़ते हैं। अगला, इनमें से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? तो कवक में किसी भी टाइप का कोई भी क्लोरोफिल नहीं होता है, जबकि शैवाल, ब्रायोफाइटस और टेरिडोफाइटस में होते हैं। अगला है, खाली चट्टान नो पर उगने वाले लाइकन को क्या कहा जाता है? तो इन्हें कहा जाता है सेक्सिकोलस, ठीक है। सेक्सिकोलस कहा जाता है खाली चट्टान पर उगने वाले लाइकेन को, ठीक है। लाइकेन एक टाइप का पौधा ही होता है। अगला है कि जापान के लोग किस लाइकन को सब्जी के रूप में खाते हैं? ऑप्शंस रोसेल, इंडोकॉर्बन, परमेलिया, ये ये सभी। सही जवाब इंडोकॉर्पन। इंडोकॉर्पन जो है जापान में खाया जाने वाला एक डिश है जो एक टाइप का लाइकेन होता है। अगला है, मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है परमेलिया नाम के एक लाइकेन से।
तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड। अभी हम लोगों ने कुल तीस प्रश्नों किया है जो कि पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं या फिर इनके पूछे जाने का चांसेस लगभग 99% है कि आपके नेक्स्ट एग्जाम में पूछ दिया जाए। छोटे मोटे एग्जाम की बात की जाए तो एसएससी जीडी और एमटीएस वगैरह में इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। ग्रुप डी देख लीजिए रेलवे में तो उससे भी, उसमें भी इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बात की जाए बड़े एग्जामों की जैसे एएलपी या ntpc, तो उनमें भी इनसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे गए हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले कुछ प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।